Hello students, welcome to bamsclasses.com. Kaumarbhritya की काश्यप संहिता की विशेषता को बताने के लिए ये लेक्चर है और kaumarbhritya की ये स्लाइड जिसमें हम आपके ही syllabus का सेकंड पॉइंट है जिसमें scientific contribution of Kashyap Samhita in Kaumarbhritya, इस टॉपिक को कवर करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक मैंने इसे मेंशन कर दिया है। नेक्स्ट स्लाइड या मेरा लेक्चर जो होगा वो वह वर्गीकरण पे होगा, जहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ एज, गर्भ, बाल कुमार एस, इस पे बात करेंगे। तो इस स्लाइड में हम बात कर रहे हैं kaumarbhritya के प्रतिपादन में काश्यप संहिता की विशेषता की क्या इम्पोर्टेंस है, क्या कंट्रीब्यूशन है। तो काश्यप संहिता अगर हम जानते हैं तो काश्यप संहिता छठी सदी सदी का शताब्दी का है और छठी सदी छठवीं सदी में हम इसको काश्यप संहिता प्रकाश में आई थी, जिसे वृद्ध वृद्ध जीवक तंत्र, इसी को काश्यप संहिता के नाम से आज हम जानते हैं। अगर हम इसको थोड़ा सा और इंट्रोडक्शन के रूप में देखें तो उसके उपदेष्टा महर्षि काश्यप हैं। इसके ग्रंथकर्ता अगर हम देखें तो वृद्ध जीवक, जो कि छठी सदी हम बात करते हैं इसमें। इसके प्रतिसंस्कार अगर हम देखें तो वात्स्य इसके लिए प्रतिसंस्कार के रूप में छः से सातवीं ईसा पूर्व में हम इसे देखते हैं। अगर हम इसके रक्षाकर्ता देखें तो अनायास नामक यक्ष हैं। ग्रंथ को निबंध दृष्टि से दो स्तर पे हमने दे बांटा था, एक वृद्ध जीवक और एक वात्स्य में। तो हम इन मेन पॉइंट पे अब आते हैं। तो हमारा ये सारा लेक्चर काश्यप संहिता के इर्द गिर्द रहेगा। तो काश्यप संहिता में kaumarbhritya के लिए काश्यप संहिता को प्रदान किया गया। क्यों? क्योंकि काश्यप संहिता में बालकों को लेकर के बात की गई थी और बालकों को ही विचार करके वो ग्रंथ की रचना हुई थी। kaumarbhritya विषय भी इसी विषय पे होता है, इसीलिए हमारा kaumarbhritya विषय काश्यप संहिता के ही इर्द गिर्द से ली हुई बातों को लेके चलता है। तो इसमें हम करते क्या हैं, काश्यप संहिता की kaumarbhritya से योगदान यही है कि इसमें हम बालकों की परिचर्या, उत्पत्ति, वृद्धि, विकास और उनकी जो ग्रह बाधा या उनको जो भी बीमारियां रोग होते थे उनके विस्तार का वर्णन देखा हमने। तो उसके साथ साथ हमने गर्भिणी परिचर्या भी यहाँ पे काश्यप संहिता में ही मिला। दुष्ट प्रजाता, दुष्ट प्रजाता यानी वो माता जो जिसका अगर दूध पान करता है, स्तनपान करता है बालक तो वह रोगी हो जाता है। तो दुष्ट प्रजाता वो जन्म देने वाली माता जिसमें रोगी बच्चों का जन्म हो रहा, दोषों का निराकरण, उपचार और गर्भावस्था के समय जो भी प्रसव की मृत्यु, जो बालक की मृत्यु, तो ये बालक को ही बेस बना करके सारी रचना थी।
इसके साथ साथ काश्यप संहिता में हमें धात्री का वर्णन मिलता है। धात्री यानी वो माता जो बच्चे को लालन पालन करती है, उसे धात्री शब्द है। श्वेदा अध्याय में हस्त स्वेदन करने को बच्चों के लिए कहा गया। उसके साथ ही इसमें और भी विषयों को प्रकाश डाला गया था। अगर प्रसव काल में कुछ आचार्यों ने मूसल चलाना मना किया, ये काश्यप ने इसका खंडन करते हुए कहा था। ये खंडन मिलता है, आप काश्यप संहिता पढ़ेंगे तो उसमें आपको मिलेगा। ऐसे जब आप ये पॉइंट लिखते हैं तो आपको इसमें मेंशन करना आवश्यक है। छः मास में अगर फल रस, अगर फल रस प्राशन देखें तो आपको पता है फल रस का प्राशन छठे मास में फल प्राशन कराया जाता है। और ये भी मत जो है ये काश्यप संहिता में ही मत मिला। कुमारागार, क्रीड़ा भूमि, क्रीड़ा नानक, इन सब काश्यप संहिता मिलते हैं। साथ ही जो एज का डिफ्रेंशिएशन के एज का क्लासिफिकेशन मिलता है वो वय विभाजन शब्द से काश्यप संहिता में ही मिला। अगर हम जल्दी जल्दी देखें काश्यप संहिता की सारी विशेषता तो बा बीस बाल ग्रहों में रेवती ग्रह को श्रेष्ठ माना गया था, ये काश्यप का वर्णन है। वेदना अध्याय जिसमें रोगियों, जो बालक रोगी होता है उसकी वेदना कैसे व्यक्त होती है, ये व्यवहारिक हाव भाव को देख के बताया गया। ये बहुत ही महत्वपूर्ण था क्योंकि बालक जो होता है वो बोल नहीं सकता है, वो अपनी वेदना बता नहीं सकता। पर एक काश्यप संहिता में बहुत ही इंटरेस्टिंग कहो या बहुत ही एक सूझबूझ व्यवहारिक ज्ञान दिया गया था, किस तरीके से बालक के हाव भाव को देख करके हम बता सकते थे कि बालक बीमार है या उसे कौन से ग्रह हैं या फिर उसको कौन से रोग हो सकते हैं। यह आप आगे मैं स्लाइड्स लेक्चर में आपको बताऊंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है वेदना अध्याय। लेह अध्याय जो वैक्सीनेशन के रूप में है, स्वर्णप्राशन का नाम सुना होगा, वो हम बच्चे की हष्ट पुष्ट और संवर्धन के लिए करते हैं। तो ये सारे पॉइंट जो मैंने अभी आपके सामने रखे हैं ये सारे काश्यप संहिता की मुख्य मुख्य बातें थीं जो कि इसकी विशिष्टता को रखता है। तो काश्यप संहिता बालकों के लिए थी और उसमें गर्भिणी भी थी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्यों काश्यप संहिता को ही kaumarbhritya में लेते हैं, क्योंकि kaumarbhritya पीडिया को कवर करता है और काश्यप संहिता उन्हीं के इर्द गिर्द लिखी गई थी। आगे हम चल के काश्यप संहिता का अगर अध्याय देखें तो उसमें आठ स्थान मिलेंगे और एक, एक अलग से खिल स्थान या खिल भाग कह सकते हैं जो अस्सी अध्याय का था, वो भी काश्यप संहिता में जोड़ा गया था। तो सूत्र स्थान के तीस, निदान के आठ, विमान के आठ स्थान, शारीर स्थान के आठ, सॉरी अध्याय आठ अध्याय, इंद्रिय स्थान का बारह अध्याय।
चिकित्सा में तीस अध्याय, सिद्धि में बारह अध्याय, कल्प स्थान में बारह और खिल भाग, जो खिल भाग है वो अस्सी अध्याय जोड़े गए थे बाद में, काश्यप संहिता में बाद में जोड़ा गया था। कुल ये दो सौ अध्याय हैं जो हमें काश्यप संहिता में मिलता है। इस तरह करके हमें पूरी काश्यप संहिता को देखना होता है और एक छोटा सा आंसर मैनेज कर करके लिखना होता है, जो कि हमारे एग्ज़ाम में काश्यप संहिता के महत्व को भी कवर करता है। विशिष्ट क्या, क्यों हम इसे पढ़ते हैं, इसलिए भी kaumarbhritya में इसका क्या योगदान है, इसलिए। तो इन सब प्रश्नों को उत्तर देने में आपको आसानी होगी। और ऐसे ही स्लाइड से नेक्स्ट लेक्चर हमारे kaumarbhritya के अगले टॉपिक होगा वय वर्गीकरण, वो लेकर के जल्दी ही आऊँगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। Thank you.